आपका हमारे चैनल पर स्वागत हैं अबनास टुटोरियल में अबनास, गूड मॉर्णिंग और जो लास्ट क्लासेस में चल ले थी दिवगाद समीकरण उसको कंटिन्यू कर रहा हूं और यह दिवगाद समीकरण के जो सम इंपॉर्डेंट ट्रिक्स है उसके वाराण डिसकस कर रहा है टोटल दिवगाद समीकरण को मैंने टोटल एट पार्ट में डिवाइट किया है कि इस एट ट्रिक्स को अगर आप लर्ण करके प्राक्टिस कर लेते हैं तो दिवगाद समीकरण से related कोई भी questions अगर competition examination में आता है तो आप उसको within 10 seconds कर सकते हैं जैसे इस properties को तुलाज हम लोग समझेंगे यदि किसी संख्या का A by B वे भाग का C by D वा भाग E है तो संख्या क्या होगी पीट से आपको समझाने को उर्सिस करेंगे यदि किसी संख्या का A by B वे भाग का C by D वा भाग E है तो वो संख्या क्या होगी तो formula है E गुना B by A गुना D by C अब इसी basis पे जो question competition में आया हुआ है वो question है यदि किसी संख्या का 4 बटे 5 वे भाग यहाँ A by B वे भाग था यहाँ 4 बटे 5 वे भाग तो आप पहले यहाँ पर value लिख लिजी A is equal to 4 B की values यहाँ पर हो गई 5 पाचे भाग का एक बटे 4 वा भाग यह C by D वा भाग लिखा है तो यहाँ पर C का मान हो गया एक और D का मान हो गया 4 C by D वा भाग E है तो एक बटे 4 वा भाग 28 है तो इससे हमको समझ में आया कि E का जो मान है वो मान 28 है अब यह सब सारे मान मिल गए तो आपको वो संक्या निकाल ली है तो वो संक्या जो होगा E की जगा पर 28 B by A B की जगा पर 5 A की जगा पर 4 गुर्णा D D की जगा पर 4 और C की जगा पर 1 अब इनी को कैंसिल कर दीजे और 28 गुने 5 मल्टिपलाई करके आपको वो संक्या मिल जाएगी अब अगर इस लाइन को थोड़ा सा डारेक्ट करना चाहाए तो बहुत कॉंपलिकेड़ होगा लेकिन अगर हम यह फॉर्मुला का अपलाई कर ले यह स्ट्रिक का अपलाई कर ले तो यह 10 सेकेंड भी नहीं लाएगा 5 सेकेंड में आपको अंसर आ जाएगा फिर से समझने कुर्सिस कीजेगा यदि किसी संख्या का A by B वा भाग का C by D वा भाग E है तो संख्या क्या होगी तो सिंपल E गुने B by A गुने C by D A by B यहाँ 4 बटे 5 दिया है C by D यहाँ 1 बटे 4 दिया है और E का मान यहाँ पर 8 दिया है वैलू रख देते हैं मल्टिप्लाई करके आपको वो संख्या मिल जाएगे अब इसके बाद जो हमारा अगला ट्रेक्स है यह ट्रेक्स नमबर 5 था अब यह ट्रेक्स नमबर आपका 6 6 में क्या है कि यदि किसी संख्या का A by B वा भाग X है तो संख्या मतलब वो संख्या क्या हो जाएगी X क्योंने B by A फिर से समझेगा यदि किसी संख्या का B by A वा भाग A by B वा भाग X है तो वो संख्या क्या होगी तो X B by A हो जाएगी अब इसी पर कोशन आया हुआ है यदि किसी संख्या का 4 बटे 5 वा भाग तो 4 बटे 5 मतलब A बाई B तो A कमान हो गया यहाँ पर 4 B कमान हो गया 5 4 भाग X है तो 4 बटे A बाई B भाग X है तो 4 बटे 5 भाग 24 है तो X कमान है यहाँ पर हो गया 24 तो वो संख्या निकालना है तो संख्या होता है X X हो गया 24 B B यहाँ पर है 5 by A A कमान यहाँ पर 4 B by A B कमान 5 A कमान 4 और वो जो नमबर आ जाएगा वो हो जाएगा 30 तो यह देखें विदिन 5 सेकेंड में 5 सेकेंड में इस टाइप पर कोशन का सॉलुशन हो गया अब जो नेक्स्ट है ट्रिक्स नमबर 7 ट्रिक्स नमबर 7 में दिया हुआ है कि दो अंको वाली संख्या दो अंको वाली संख्या को hum लोग जनेरली 10X PLUS Y मानते हैं दो अंको वाली संख्या के अंको का योगफल X है तो उसके जो अंक है जैसे मान लिजये कि अगर एक नंबर हमने 10X PLUS Y एक नमबर मान लिया तो ये दिया है कि अंको का योग अगर 10 A प्लस B मान लिया तो अंको का योग मतलब A प्लस B ये दिया A प्लस B का मान X है इस संख्या में Y घटाने पर इसका अंक पलड जाता है अब ये जो संख्या है इसमें से अगर हम Y घटा दे तो यह संख्या आ जाता 10B प्लस A पहले था 10A प्लस B लेकिन जब इस संख्या में Y घटा देते हैं तो यह 10B प्लस A हो जाता है तो संख्या क्या होगी तो अगर हम ऐसे solve करेंगे तो यह बहुत लंबा होगा लेकिन इसका direct जो properties है 11X प्लस Y बटे 2 हो जाता है अब यहाँ पर दो अंको वाली संख्या के अंको का योगफल X अंको का योगफल है तो यहाँ पर देखते हैं दो अंको वाली संख्या के अंको का योगफल 5 है तो इसका मतलब X का मान यहाँ पर 5 दिया है अंको का योगफल इस संख्या में y गटाने पर इस संख्या में 9 गटाने पर तो इसका मतलब यहाँ पर y का मान है 9 तो जो संख्या हम निकालना चाह रहे हैं जिस संख्या की value वो संख्या यहाँ पर हो जाएगी formula 11 into x x का मान 5 है plus y y का मान 9 है by 2 55 बटे 9 by 2 अब इन दोनों को जोड़ करके 2 से भाग दे देंगे इस तरह से हमारा यह जो इतना लंबा calculation हम निकालने जा रहे थे केबल यह properties हम put up कर लेंगे 11 x plus y y 2 तो हमारा यह जो question से वो solve हो जाएगा जिसमें दो अंको वाली संख्या के अंको का योगफल दिया रहेगा और इसमें से अगर हम लोग 9 घटा दे रहे हैं तो वो संख्या क्या होगे तो 11 गुने अंको का योगफल जोड जो नंबर हम घटा रहे हैं बटे 2 अरत दिवगात समिकरन का जो आकरी जो tricks है जो total 8 टैप से question आएंगे इसलिए 8 भाग में हमने इसको बाट दिया है और उसमें सारे tricks को निकाल दिया है दो अंको वाली संख्या के अंको का योगफल एक्स है इस संख्या में वाई जोडने पर 8 में हम घटा रहे थे वाई इसमें जोड रहे तो अंको का योगफल क्या हो जाएगा तो अंको को पलट दिया या था तो संख्या क्या हो जाएगी तो वो जो संख्या है 11 इन 2 अंको का योगफल यहां अंको का योगफल क्या है 6 माइनस Y जोड़ा जाता है और यहां पर 36 जोड़ा जाता है तो Y का मान हो गया 36 बटे 2 36 बटे 2 और यही गटा करके वो संख्या जो थी वो 15 थी तो आपको 5 सकेट लगा है केबल इसको solve करने में कोशन किस तरह गटा था दो अंको वाली संख्या के अंको का योगफल X है इस संख्या में Y जोड़ दिया जा पहले वाले में X घटा दिया था इसमें Y जोड़ दिया और Y जब घटाएंगे तो 11 X प्लस Y Y2 हो जाएगा इस तरह से दोनों टाइप वो कोशन आएंगे तो आप ऐसे करके solve कर लेंगे अगली classes में हम लोग next topic के साथ आएंगे जाएंगे जाएंगे